नमस्कार दोस्तों, concept rna के ऑनलाइन सेशन में मैं डॉक्टर हिमांशु माथुर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं दोस्तों, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। और कुछ बातें आप लोगों से करनी थी दोस्तों, इसलिए आपके सामने मैं आया हूं। और बहुत बच्चों ने लिखा था लास्ट टाइम में कि सर प्लीज़ क्रच का एक सेशन ले लीजिए। जो भी सेशन आप नीचे कमेंट में लिखेंगे उसको ज़रूर मैं एंटरटेन करूँगा, और जब भी उसका नंबर आएगा, लेकिन आ जाएगा। जितना ज़्यादा कमेंट एक टॉपिक पर रहेगा हम कोशिश करते हैं पहले प्रायोरिटी से उसी को करा दें, और उसके बाद में हम जो है धीरे धीरे बाकी बचे हुए टॉपिक्स भी जो जो हैं उस दिन जो जो आप लोगों ने लिखे थे वो सब भी मैं आपको इसी डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपके सामने जरूर उपस्थित होऊंगा और सारे टॉपिक्स लेके आऊँगा दोस्तों, वादा है आपसे। चार तारीख को concept rna का ऑफलाइन बैच अनाउंस हुआ हुआ है, आपको पता ही होगा, मार्केट में बहुत खबर है, और <laughs> ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको ज्वाइन करें, शेयर करें इस इन्फॉर्मेशन को। और नीचे पट्टी में जो लाइन में नंबर दिख रहा है उस पर कॉल कर सकते हैं आप, व्हाट्सएप कर सकते हैं और इस कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये जो कोर्स है, ये कोर्स के अंदर आपको खास बात ये रहेगी, जो ऑफलाइन कोर्स चालू होने वाला है, कि पहली बार नर्सिंग के फील्ड के अंदर कोई संस्था लाइव फ्रॉम क्लासरूम डायरेक्टली आपको ऐप के माध्यम से भी सुविधा देगी। तो अगर आपकी क्लास किसी कारण से मिस हो जाती है आ, क्लास के दौरान, तो आप उसको घर पे भी जहां पर भी हो उसको आराम से आप ले सकते हैं, आपको कोई भी तरीके का नुकसान नहीं होगा। और एक और बात कि ये जो क्लास है ये नौ महीने तक आपके साथ रहेगी। तो ये जो क्लास है इसके अंदर ऑनलाइन इसका पीरियड जो एज है गेस्टेशन का वो नाइन मंथ्स तक रहेगा, तो ये भी इसमें एक अच्छी बात है। तो बोलो बंसी वाले की जय हो दोस्तों। तो इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। बच्चे जुड़ गए हैं, Kamlesh ji good evening, Veena ji good evening, Veena ji आपको भी, नितिन जी बोलो बांके बिहारी लाल की जय हो जी, Manu ji good evening, Dheeraj good evening sir good evening. आ, Harshit sir की क्लास कल हो गई थी बेटा, आज शेड्यूल थी लेकिन कल हो गई थी, तो कल मेरी थी वो आज शेड्यूल हो गई, ठीक है। कमलेश जी गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। आशीष नेहरा जी जय हो, जय हो जी। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, जय श्री राम। क्रच पे हम लोग आज बात करेंगे। तो क्रच बहुत बड़ा टॉपिक है, तो इतना मैटर उसमें बहुत ज़्यादा है। मैं आपको कुछ कंसाइज करके मैटर लेके आया हूँ जो हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो अपन पढ़ते ही रहेंगे। तो दो पार्ट में हम लोग कोशिश करेंगे क्रच को करने की। आज एक पार्ट पे बात कर रहे हैं, जिस आज इस क्रच पे बात करेंगे हम, क्योंकि आपके नॉर्सेट के एग्जाम आ रहे हैं, तो इसलिए मैं चाहता हूं कि जो मेन क्रच का पार्ट है वो एक्सिलरी क्रच का सिलेबस नर्सिंग से रिलेटेड रहता है, ठीक है। दो और क्रच होते हैं, एक को बोलते हैं लोफ स्टैंड या फिर कैनेडियन क्रच या फिर एल्बो क्रच, ठीक है, एक ही नाम है, सारे के सारे एक ही बात है। और एक होता है गटर क्रच, तो इसके बारे में भी कुछ इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में दूंगा, लेकिन इसमें क्वेश्चन पूछे, पूछते नहीं है। जो मेन क्वेश्चन जिसपे पूछे जाएंगे कि कैसे क्रच को लेके चलना है, बैठना है, उठना है, सीढ़ी चढ़ना है, उतरना है, या वॉक करना है, two point gait, three point gait, four point gait, swing to, swing through, ये सब हम लोग इस एक्सिलरी क्रच के अंतर्गत पढ़ते हैं। एनक्लेक्स में आप पढ़ेंगे तो एक्सिलरी क्रच का सारा डिस्क्रिप्शन भी दे रखा है मॉस्बी के अंदर, और ये सॉन्डर्स के अंदर भी आप लोग देख सकते हैं। तो मैं कंसाइज मैटर आप लोगों के लिए फोटो के माध्यम से भी लाया हूं, ध्यान से क्लास को एंजॉय कीजिएगा। दोस्तों कुछ क्वेश्चंस हैं, हमेशा जैसा ही ट्रेंड रखेंगे क्वेश्चन को वहीं सॉल्व करा देंगे। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने दोस्तों, welcome to concept RNA. पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फर्स्ट क्वेश्चन। आराम से क्वेश्चन को पढ़ना है, क्वेश्चन बड़ा हो देखकर घबराना नहीं है, आराम से इसको देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन आराम से आप लोग इसको देखिए और इसका आंसर लगाने की कोशिश कीजिएगा। मैं साइड में हो जाता हूं ताकि आपको दिखाई दे। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन था और इसमें लिखा है कि क्रच का इस्तेमाल कोई एक पेशेंट कर रहा है। मैंने आपको बताया जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे वो एक्सिलरी क्रच से रिलेटेड ही आएंगे, तो बाकी क्रच पे बिल्कुल आपको फोकस नहीं करना है। फिर भी ये क्लास में मैं आपको बाकी क्रचेस के बारे में भी इंफॉर्मेशन दे दूंगा। जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो एक्सिलरी क्रच पर रहेगा। यहाँ जो क्वेश्चन है वो एक्सिलरी क्रच के लिए बात कर रहा है दोस्तों, और लोगों ने आंसर लगाया भी है बहुत अच्छे। वीना जी ए बी है ना, धीरज जी बता रही है A B C, Prince B C, Suresh Kumar ji बोल रहे हैं A B C, Dheeraj Kumar A B C, Kiran Sahu C C, Aarti Jat A B C, Ashish A, Archit D C A, Kiran बोल रहे हैं ए बी सी। ओके, तो A C D, A B C और डी, मतलब सारे उत्तर आ रहे हैं आप लोगों की तरफ से। अपने को देखना है कि एक क्रच का इस्तेमाल जब कोई आदमी करता है तो उसमें बेसिक इंफॉर्मेशन उसको क्या देनी है। पहले आप ये देखिए, इस क्वेश्चन को भूल जाइए, आप पहले ये देखिए कि एक बेसिक इंफॉर्मेशन क्रच के लिए यूज लेते वक्त क्या देनी चाहिए पेशेंट को। तो बहुत सिंपल सी साधारण सी बात है दोस्तों। फर्स्ट, हम जो आज टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, टॉपिक का नाम है क्रच, और क्रच के अंदर हम बात करेंगे आज एक्सिलरी क्रच की। एक्सक्लूसिवली हम आज केवल एक्सिलरी क्रच की ही चर्चा करेंगे। दो और क्रच होते हैं, उनके बारे में हम फिर किसी दिन बात करेंगे दोस्तों। ये क्रच है, इस तरीके से क्रच की डिजाइन रहती है, ठीक है। और इसमें चार पार्ट्स आपको दिखाई देंगे, फोर पार्ट्स। ये एक एक्सिलरी क्रच का डायग्राम है, मैं आपको सारे क्रच दिखाऊंगा, लेकिन फोकस करेंगे हम एक्सिलरी क्रच पे, ठीक है। तो ये जो डायग्राम दिखाई दे रहा है, कौन सा क्रच है? एक्सिलरी क्रच है, ठीक है। इस एक्सिलरी क्रच के अंदर कितने पार्ट्स होते हैं, पूरा जोड़ोगे तो चार पार्ट्स आपको दिखाई देंगे, फोर पार्ट्स। चार पार्ट्स कौन कौन से देखिए, सबसे पहले ऊपर ये वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपका एक्सिला इसके ऊपर रहना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो पार्ट है, क्योंकि एक्सिला के नीचे रहेगा इसलिए इसको बोलते हैं ये एक्सिलरी बार है, क्योंकि एक्सिला के नीचे रहेगा इसलिए इसको बोलते हैं ये एक्सिलरी बार है, एक्सिलरी बार, ठीक है दोस्तों। ये जो दिखाई दे रही है दो डंडियां, इसको डंडी नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे अप राइट, अप राइट। अब दोस्तों ये देखो इसमें कितने अप राइट है, एक तो यहां से आ रहा है, एक यहां से आ रहा है, तो कितने अप राइट हो गए? दो। तो हम अप राइट के ब्रैकेट में लिखेंगे दो अप राइट होते हैं ये रहे, ठीक है। पार्ट एक ही अप राइट है, लेकिन कितने अपराइट होते हैं ये? दो है अपराइट, ठीक है। ये एक्सिलरी बार है, ये अपराइट है, ठीक है। ये देखिए यहां पर एक पीस दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं hand piece, this is the hand piece, ठीक है दोस्तों। ये जो पार्ट दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं हैंड पीस, ठीक है। और सबसे नीचे ये जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक रबर का गुटका लगता है, इस गुटका नहीं बोल के इसको बोलेंगे फर रूल, फर रूल, ये सब इसके नाम है, ठीक है ना। तो ये पार्ट हो गया एक्सिलरी बार, ये वाला पार्ट हो गया, इसको बोला अपराइट, ये जो पार्ट है इसको बोलेंगे हैंड पीस, और सबसे नीचे जो दिखाई दे रहा है इसको बोलेंगे फर रूल। ये तो एक जनरल एक्सिलरी क्रच का चित्र हुआ। एक एक्सिलरी क्रच के अंदर कितने पार्ट्स होते हैं, तो चार पार्ट्स होंगे। चार पार्ट्स के नाम ये रहे आपके सामने। पहला पॉइंट तो ये रहा। दूसरा, जब भी एक्सिलरी क्रच का हम चित्र बनाएं तो एक बात ध्यान रखें, इसकी डिजाइन करनी जरूरी होती है। हर पेशेंट के लिए इसका साइज अलग-अलग डिजाइन करना होता है, तो उस डिजाइन करते वक्त किन पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए सबसे पहला पॉइंट कि एग्जैक्ट मेजरमेंट होना जरूरी है। एग्जैक्ट मेजरमेंट, एग्जैक्ट मेजरमेंट कैसे एग्जैक्ट मेजरमेंट होगा कि जो पेशेंट का एक्सिला है उसमें कम से कम तीन उंगली का गैप लगाना है आपको। तीन उंगली, एक उंगली लगभग लगभग एक सेंटीमीटर की होती है जो इसकी चौड़ाई है, ठीक है। तो आप तीन उंगली का लगाओगे तो करीब करीब तीन सेंटीमीटर का गैप आप लगा देंगे, तो तीन सेंटीमीटर का गैप तो लग जाना चाहिए आपके एक्सिला और एक्सिलरी बार के बीच में। मतलब इसकी डिजाइन करते वक्त इस तरीके से डिजाइन कीजिए कि जो एक्सिलरी बार वाला पोर्शन है, मान लेते हैं ये एक्सिलरी बार है, तो ये एक्सिला को टच ना करे, बल्कि इसमें कम से कम तीन उंगली का गैप रहे, ठीक है। तो थ्री फिंगर विड्थ गैप रखना है, पहली चीज तो ये है, थ्री फिंगर विड्थ गैप होना चाहिए। किस किस के बीच में गैप होना चाहिए? आपका एक्सिला और नीचे जो क्रच का है एक्सिलरी बार। पहला पॉइंट तो ये हो गया, ठीक है ना दोस्तों, ये तो हो गया पहला गैप, फर्स्ट पॉइंट तो ये रहा, ठीक है ना। Good evening sir, good evening. To prevent plexus injury, yes वो प्रिवेंट प्लेक्सस इंजरी अभी बता रहे हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये रहा। दूसरा, हमेशा ध्यान रखें कि क्रच का जो हैंड पीस होता है वो हैंड पीस इस पेल्विक बोन के पास में होगा। अगर इसका हैंड पीस पेल्विक बोन से ऊपर या नीचे की तरफ हुआ तो आपका एल्बो वाला जो एंगल है वो एंगल बिगड़ जाएगा। एंगल रहना चाहिए 30 डिग्री का, एल्बो के अंदर एंगल कितना रहना चाहिए? 30 डिग्री का। मतलब जब आप क्रच को पकड़ो तो हैंड पीस जो है वो अगर आप पेल्विस वाली बोन के रीजन पे रखोगे, उस हाइट पर रखोगे, तो आपके एल्बो पे कोण कितना बनेगा? 30 डिग्री का कोण बनेगा। अब 30 डिग्री का कोण ये नहीं होता है, ठीक है ना, 30 डिग्री का कोण जमीन से होता है। मतलब अगर कोई इंसान अपने एल्बो को इस तरीके से लेके आता है और पकड़ता है क्रच को, मान लेते हैं ऐसे उसने क्रच के हैंडल को पकड़ा, तो 30 डिग्री का कोण ये नहीं बनेगा, 30 डिग्री का कोण बनता है यहां से, ये this is the 30 degree angle, ठीक है ना, नीचे वाला एंगल, ये तो ज्यादा होगा ना बेटा एंगल, ये तो ऑब्ट्यूस एंगल हो गया, 90 डिग्री से भी ज्यादा हो गया, ठीक है। तो ये 30 डिग्री नहीं, कोण ये वाला 30 डिग्री का होता है, ठीक है। तो अपने को यहां ये लिखना है कि एल्बो से और जो स्ट्रेट लाइन का कोण है, ये जो एंगल बनेगा ये कितने डिग्री का बनना चाहिए? 30 डिग्री का बनना चाहिए। ये दूसरा पॉइंट है, ठीक है। तीसरा पॉइंट अपने को बोलना है, पेशेंट अगर अपने से ये पूछे कि क्या मैं इस एक्सिलरी बार के ऊपर झूम सकता हूं क्या, मतलब ये जो एक्सिलरी बार है मैं इसके ऊपर ऐसे हाथ रख के अगर झूमूं तो बढ़िया है क्या, ऐसा चलना चाहिए क्या मेरे को? तो बोलो नहीं, इस एक्सिलरी बार पे आप कभी भी अपना वेट नहीं डालोगे। मतलब क्रच को इस्तेमाल करते वक्त ये बात बता देनी रहती है कि जो भी वेट डाला जाएगा वो केवल हैंड पीस के ऊपर डाला जाएगा, ना कि एक्सिलरी बार पे। एक्सिलरी बार फ्री रहनी चाहिए। अगर आप उसको यहां पे टच करोगे एक्सिला के ऊपर तो ऊपर नर्व इंजरी होने का खतरा होगा, ब्रेकियल प्लेक्सस का एक खतरा होने का खतरा रहेगा, रेडियल नर्व की इंजरी होने का खतरा रहेगा, अल्नर नर्व की इंजरी होने का खतरा रहेगा, ठीक है। सुनिएगा ध्यान से। तो यहां पे मैंने बोला कि क्या पेशेंट उस एक्सिलरी बार के ऊपर रेस्ट कर सकता है क्या नहीं, तो लिखेंगे नो रेस्ट या फिर वेट ऑन एक्सिलरी बार। अगर वो एक्सिलरी बार के ऊपर वेट डालेगा या रेस्ट करेगा तो ऐसे कंडीशन में नर्व की क्या हो सकती है, इंजरी हो सकती है। अब एक क्वेश्चन यहां बहुत अच्छा बनता है कि कौन-कौन सी नर्व की इंजरी हो सकती है। आप याद रखो आर यू, आर यू मतलब राजस्थान यूनिवर्सिटी, आर यू मतलब कौन-कौन सी नर्व, रेडियल, दूसरी कौन सी, अल्नर।
अब मैंने आर यू इसलिए याद कराया आपको कि अगर आपसे पूछे कि क्रच का इस्तेमाल करता है तो अर्ली इंजरी कौन सी नर्व की हो सकती है, तो उत्तर होगा रेडियल। लेट इंजरी कौन सी नर्व की होगी, तो उत्तर होगा अल्नर और रेडियल दोनों की इंजरी होगी लेट में। लेट क्यों, लेट में दोनों क्यों बोला, क्योंकि अर्ली में किसकी हो चुकी होती है, रेडियल की। तो फिर सेकंड लेट इंजरी किसकी होती है, अल्नर की। अर्ली और लेट का अर्थ यह है कि शुरुआत में अगर आपने गलत तरीके से क्रच का इस्तेमाल करना सीखा है और आप क्रच से गलत चल रहे हैं तो शुरुआत में कौन सी नर्व डैमेज होने का खतरा रहता है, तो उत्तर होता है रेडियल। सीधी अल्नर नर्व डैमेज नहीं होती, पहले कौन सी नर्व पे प्रभाव पड़ेगा, रेडियल पे, उसके बाद किस पे पड़ेगा, अल्नर पे। तो अर्ली और लेट, ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसलिए क्रच के ऊपर कभी जुमना नहीं है, ठीक है। अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है क्रच की इंफॉर्मेशन के लिए कि जब भी पेशेंट क्रच का इस्तेमाल करेगा तो हमेशा फॉरवर्ड और स्ट्रेट देखेगा, इधर उधर उसको देखना बिल्कुल भी अलाउड नहीं रहता। तो कहां देखना है उसको, स्ट्रेट देखना है, फॉरवर्ड देखना है, ये इंपॉर्टेंट है। जब भी क्रच का इस्तेमाल करेगा तो क्रच का इस्तेमाल करते वक्त हमेशा उसकी निगाहें इधर उधर नहीं रहेगी, उसकी निगाहें सीधी की सीधी कहां रहेगी, स्ट्रेट फॉरवर्ड रहेगी। इस बात का इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है, ठीक है। आखिरी चीज ध्यान रखनी है इसके अंदर, पेशेंट को बोल देना है कि क्रच का इस्तेमाल करते वक्त अगर उसके हाथ में कोई सुन्न या झंझनाहट की स्थिति उत्पन्न होती है, मतलब फाइव पी के सिम्टम्स आने लगते हैं, फाइव पी जो नर्व इंजरीज के अंदर या न्यूरोवैस्कुलर चेंजेस के अंदर आने लगते हैं, तो ऐसे केस के अंदर तुरंत क्रच के यूज को क्या कर लेना है, स्टॉप कर लेना है और आकर इन्फॉर्म करना है किसको, हेल्थ केयर प्रोवाइडर को, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पांच पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला पॉइंट क्या इंपॉर्टेंट है कि क्रच का एग्जैक्ट मेजरमेंट होना चाहिए, तो तीन फिंगर विड्थ का गैप रहना चाहिए एक्सिला और एक्सिलरी बार के बीच में, ठीक है, पहला इंपॉर्टेंट। दूसरा, एल्बो का कोण कितना डिग्री तक चला जाना चाहिए, लगभग लगभग थर्टी डिग्री चला जाना चाहिए, ठीक है। No rest weight on the axillary bar, rest या वेट पुट नहीं करना है किसके ऊपर, एक्सिलरी बार के ऊपर। अगर ऐसा करोगे तो नर्व इंजरी होने का खतरा होगा। अर्ली इंजरी कौन सी नर्व की होती है, रेडियल। लेट किसकी होती है, अल्नर। देखो मैं लिख देता हूं अर्ली और यहां लिख देता हूं लेट। आप याद रखिए आर यू, आप एबीसीडी बोलोगे तो पहले क्या आएगा, आर आएगा, बाद में क्या आएगा, यू आएगा, आर एस टी यू, ठीक है। तो आर पहले और यू बाद में। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्रच को यूज लेते वक्त बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सामने की तरफ आपको देखना है। और आखिरी पॉइंट क्या है कि अगर क्रच को यूज लेते वक्त हाथ में झंझनाहट होती है तो तुरंत क्रच के इस्तेमाल को क्या कर देना होता है, वहां रोक देना होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये इस तरीके से अपने को पॉइंट्स का ध्यान रखना है। अब आप पहला क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, आपका उत्तर सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। हैंड पीस क्रच का कहां रहना चाहिए, इस पेल्विस वाली जगह पे रहना चाहिए, दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। तो यहां पे अपन वापस क्वेश्चन की तरफ एक बार मूव करते हैं और देखते हैं। अब लिखा है यहाँ पे क्रच का इस्तेमाल कर रहा है क्वेश्चन, तो यही लिखा है कौन सा पॉइंट करेक्टली डिस्क्राइब कर रहा है कि पेशेंट को क्रच के इस्तेमाल समझ में आ गया है। करेक्ट इसमें से कौन कौन से आंसर है ये अपने को बताना है, ठीक है। पहला देखो हैंड ग्रिप, हैंड ग्रिप मैंने आपको बताया था कहां रहना चाहिए, पेल्विक बोन के रीजन के अंदर रहना चाहिए। ये कहां फिट कर रहा है, मिड फोर आर्म के लेवल पे फिट कर रहा है, तो पहला उत्तर इसका नहीं होगा। दूसरा, patient grips the hand grip of the crutches, the elbow bend about 30 degree. देखो कितने डिग्री का कोण बनाया है यहाँ पे, 30 डिग्री का। हमने यही बोला था कितने डिग्री का कोण बनाना है, 30 डिग्री का। तो ये उत्तर क्या रहेगा दोस्तों, एकदम सटीक रहेगा। सर दो लाइन, दो लाइनें अभी बोलेंगे, चिंता मत करो। The patient has a 2 to 3 finger width distance between the axilla and the crutch rest pad. ये बताया था आपको 3 उंगली का गैप लगाना है, किस किस के बीच में, एक्सिला और एक्सिलरी, अ, बार जो है उसके बीच में। तो ये तीसरा उत्तर भी सही है। चौथा, patient places weight on the axilla rather than the bend hands while ambulating. चलते वक्त किसके ऊपर वेट डाल रहा है वो, एक्सिला के ऊपर वेट डाल रहा है। देखो क्या लिखा है, कहां वेट डाल रहा है ये, उसको मना करो कि ऐसा मत करना दीवाने, नहीं तो क्या हो जाएगा, नहीं तो नर्व इंजरी हो जाएगी। कौन कौन सी नर्व प्रभावित होगी, मैंने बताया राजस्थान यूनिवर्सिटी, रेडियल नर्व की इंजरी पहले होगी, अल्नर नर्व की इंजरी बाद में होगी, ये बात आपको बतानी है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर जाना चाहिए बी और सी, दोनों इसका करेक्ट उत्तर है, क्योंकि यहाँ लिखा है अप्लाई ऑल, इसलिए बी और सी दोनों इसका उत्तर है। ठीक है, आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। बी सी बी सी इतना सारा लिख दिया आपने यार, आप लोग भी हो जोरदार। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है नेक्स्ट भी। While using the crutches, the patient moves both crutches forward, then move both leg past the placement of the crutches. This is known as good. उत्तर दीजिएगा दोस्तों इसका। Radhika ji thank you. Archit Sharma ji, चोट लग जाएगी, हाँ चोट लग जाएगी। अर्चित शर्मा बी सी, हाँ बी और सी उत्तर है उसका, ऐसे वो लिखो आप, बी और सी दोनों उत्तर है उसका। ठीक है, गुड। ये कौन सी गेट है, ये गेट है, मैं आपको 5 गेट्स आज पढ़ाऊंगा, ठीक है। 5 गेट्स, 5 गेट कौन कौन सी होगी, एक होगी 2 पॉइंट, एक होगी 3 पॉइंट, एक होगी 4 पॉइंट, एक होगी स्विंग 2 और एक होगी स्विंग थ्रू। ठीक है, तो देखते हैं दोनों। पहली बात इस पॉइंट में सीखने की यह है कि ये जो गेट है ये सबसे फास्टेस्ट गेट है, सबसे तेज चलने वाली गेट यही होती है। इससे इतनी स्पीड में चल जाता है इंसान, बहुत तेज, कि एक नॉर्मल वॉक करते हुए इंसान से भी तेज वो भाग सकता है आगे की तरफ। ठीक है, तो सबसे फास्टेस्ट गेट कौन सी होती है, 2 3 4, स्विंग 2 स्विंग थ्रू, तो उत्तर ये रहता है स्विंग थ्रू। अब देखो क्वेश्चन के अंदर ही लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन में लिखा हुआ है, मूव्स बोथ क्रचेस फॉरवर्ड। पहले पेशेंट ने खड़ा था, उसने दोनों क्रचेस को कहां रखा, फॉरवर्ड। ये पहली लाइन लिखी, देखो पहली लाइन का अर्थ ये रहा।
देन उसके बाद में moves both leg forward past the placement of the crutch. फिर दोनों पांव को झुलाता हुआ, हाथ जोर पे डाला है, हाथ कभी भी एक्सिला के ऊपर वेट नहीं डालना है। वेट कहां डाला जाएगा? यहां। तो भैया एक बात ध्यान रखनी है कि जब यहां पे वेट डालेगा तो इसके जो बाहू है, इसका जो हाथ है, ये हाथ कैसा होना चाहिए? स्ट्रांग। इसीलिए ये चाल उन्हीं लोगों को बताई जाए जिनके हाथ स्ट्रांग रहने चाहिए, मतलब यंग पेशेंट्स को। अब आपका पेशेंट साठ साल की उम्र का है या उससे ज्यादा का है, मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, तो आप उसको स्विंग टू या स्विंग थ्रू कैसे बता सकते हो? क्योंकि स्विंग टू और स्विंग थ्रू करने के लिए जोर एक्सिला पे तो डालना ही नहीं है, अपन ने पहले ही मना कर दिया, तो आपको हाथ पे जोर डलवाना पड़ेगा, मतलब जो हैंड पीस है उस पे जोर लगेगा, क्योंकि जब वो क्रच को आगे रखेगा और झूलकर क्रच से भी आगे जाएगा, तो जब वो झूल रहा है तो उसने वेट कहां रखा? हैंड पीस पे। इसका मतलब आपके हाथ कैसे रहने चाहिए? स्ट्रांग। जिनके हाथ की मसल से स्ट्रांग है, जिनका अपर बॉडी वाला जो पार्ट है ये स्ट्रांग है, उन्हीं को इस तरीके की चाल देनी होती है। बाकी ज्यादा एज वाले पर्सन को या जिनका एक्सट्रीमिटी वीक है, मेरेस्मस है, क्वार्सिरकोर है, इस तरीके के पेशेंट को अगर चाल देनी है तो ये चाल आप दे ही नहीं सकते। ध्यान रखिए, स्विंग टू और स्विंग थ्रू उन्हीं लोगों को दी जाएगी जो बाहुबली होंगे, बाकी लोगों को स्विंग टू और स्विंग थ्रू नहीं देंगे। खैर, हमारा क्वेश्चन है कि एक्सिला को आगे रख, क्रचेस को आगे रखा और फिर बाद में सेकंड पॉइंट में अपने पांव को क्रच से भी आगे लेकर चला गया, तो उसने पास कर लिया। पास करने के लिए शब्द आएगा थ्रू, ठीक है। तो यहां पे उत्तर क्या होगा? स्विंग मतलब झूलना, स्विंग मतलब झूलना। कहां पास किया? क्रच के आगे चला गया, तो बोलेंगे स्विंग थ्रू, ठीक है दोस्तों। स्विंग मतलब झूला और किसके आगे चला गया? क्रच के आगे। अगर वो क्रच के पास में ही रुक जाता, मतलब उसके क्रच यहां रहते और जब ये कूद के आता तो क्रच के पास में ही रुक जाता, तो उसको बोलते स्विंग टू गेट। ये मैं आगे आपको अभी दिखा दूंगा, ठीक है। अभी इसका उत्तर क्या है? स्विंग थ्रू गेट। ये किन लोगों के अंदर काम में काम में लिया जाएगा? उन लोगों के अंदर जो कि एक्सिला को क्रॉस, एक्सिलरी बार्स के ऊपर वेट नहीं डालेंगे, केवल हैंड पीस पे वेट डालेंगे और क्रचेस को आगे की तरफ क्रॉस करके चले जाएंगे, उसी को बोलेंगे कौन सा? स्विंग थ्रू गेट, ठीक है। दो लाइनें, दो लाइनें जरूर आपको बोलेंगे कि क्या लाइन सुनाऊं आपको, हम बताओ आप क्या सुनना चाह रहे हो आप मेरे से? रोमांटिक वाली शायरी सुनना चाह रहे हो क्या आप मेरे से? तो कल मैंने आपको सुनाई थी रोमांटिक शायरी कि सारी दुनिया एक तरफ, सारी दुनिया एक तरफ, तेरा होना एक तरफ, एक तरफ तेरी आंखें और जादू टोना एक तरफ। तो ये आप लोगों के लिए लाइन मेरी, मेरी तरफ से फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। While going down the stairs, पहले वाले का आंसर आ गया ना, फर्स्ट वाले का आंसर है, सेकंड क्वेश्चन का आंसर है स्विंग थ्रू गेट। थ्रू का मतलब हुआ कि क्रचेस को रख के इससे आगे की तरफ जंप मारा, इसलिए थ्री इसका उत्तर है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड का जवाब लगाइएगा दोस्तों।
स्टडी मोटिवेशन एडल्ट में मोस्टली योगी जी हाँ, जिनके हाथ तो स्ट्रॉन्ग रहते हैं उनके अंदर स्विंग टू या स्विंग थ्रू देते हैं, ठीक है। राधिका जी स्टडी मोटिवेशनल, अच्छा स्टडी मोटिवेशनल पे कुछ बोलूँ अभी बोल दूंगा, अपने आप मन से आता है निकल के। प्रीति जी कुछ बोल रही थी लेकिन छूट गया वो पीछे। अर्चित जी आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार और शुभकामनाएं। कुछ मोटिवेशनल वाला सुना दो, अभी सुना देंगे मोटिवेशनल वाला आपको, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन का उत्तर देखिएगा। Third question, while going down the stairs, stairs से नीचे उतर रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो क्या करना, इतना इजी है ये क्वेश्चन कि आपका कभी आंसर स्टेयर पे चढ़ने का और उतरने का गलत हो ही नहीं सकता, डेफिनेटली कभी गलत नहीं होगा। अगर आप, अगर आपने छोटा सा कंसेप्ट समझ लिया तो क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता इसका, ठीक है, आंसर गलत हो ही नहीं सकता। डाउन द स्टेयर का क्वेश्चन है, मतलब सीढ़ी उतर रहा है, यहां देखो चढ़ रहा है और यहां नीचे उतर रहा है, ठीक है। While going down the stair, the crutches, the patient will move the crutches down onto the step followed by, ठीक है, पहले क्रचेस को रख के अब कौन से पांव को लेके आएगा। Moving the non injured leg down onto the step, पहले नॉन इंजर्ड लेग को लाएगा, दूसरा moving the injured leg down, injured leg को पहले लाएगा, moving both leg down onto, दोनों पांव को एक साथ क्रच रख के ऐसे कूद के आ जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होता, कूदना नहीं होता सीढ़ी में, ठीक है। अधिकतर बच्चे जवाब तो ठीक लगा रहे हैं। सुरेश जी बोल रहे हैं बी, प्रिंस बोल रहे हैं बी, धीरज बी होगा। क्लासेस में बहुत अच्छे से समझाया राधिका जी, थैंक यू आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। देखते हैं, एक छोटा सा कंसेप्ट है, अगर आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा, जिन लोगों को जिन्होंने किया है बिल्कुल करेक्ट किया है, ठीक है। सोनू जी राम राम, राम राम आपको भी, ठीक है। जिन्होंने किया एकदम करेक्ट किया और जिनको नहीं आ रहा है उनको आज के बाद कभी ये क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता, चैलेंज है, आप ध्यान से सुन लीजिए बस आराम से। देखो मैं तो सिर्फ एक ही चीज जानता हूं, इतना लफड़ा जानता ही नहीं, मैं सिर्फ इतना सा जानता हूं कि यू फॉर अप स्टेयर और यू फॉर अनअफेक्टेड, बस ये लाइन पकड़ लीजिए आप, यू वाली लाइन पकड़ लीजिए, ठीक है ना, ये लाइन पकड़ लीजिए, U for up stair, U for unaffected, simple line है। इसका मतलब है कि जब आप सीढ़ी चढ़ोगे तो पहले कौन सा पांव रखोगे, अनअफेक्टेड। अनअफेक्टेड का मतलब नॉन इंजर्ड होता है, एक ही बात है ना। अनअफेक्टेड का मतलब क्या लिख सकते हैं, नॉन इंजर्ड, ठीक है। और जैसे ही नॉन इंजर्ड पांव लेके आओगे तो इसके साथ में सपोर्ट के लिए क्या रखना पड़ेगा, क्रच रखना पड़ेगा। ये कब होगा, जब आप सीढ़ी में क्या कर रहे हो, चढ़ रहे हो up stair, U for up stair और you for unaffected. सीढ़ी पे चढ़ते वक्त, क्रचेस से सीढ़ी पे चढ़ते वक्त कौन से क्रचेस की हम बात कर रहे हैं? केवल एक्सिलरी क्रचेस की हम बात कर रहे हैं। लो ऑफ स्ट्रेंथ क्रच वाड़ में गया हमें मतलब नहीं, ठीक है, गटर क्रच वाड़ में गया हमें मतलब नहीं, उस पर क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे। फिर भी मैं एक और क्लास लूंगा, उसमें मैं आपको उन दोनों क्रचेस के बारे में भी जानकारियां दूंगा, ये मेरा वादा है आपसे, एक और क्लास लेके बताऊंगा। लेकिन आज क्योंकि नॉर्सेट का पेपर आने वाला है, आपके लिए यही क्रच इंपॉर्टेंट है, एक्सिलरी, इस, इस पर मैं पूरा फोकस कर रहा हूं, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, U for up stair, U for unaffected, ठीक है। अनअफेक्टेड की जगह वो लिख सकता है नॉन इंजर्ड, एक ही बात है, ठीक है। जो पांव उसका सही है, चढ़ते वक्त सीढ़ी पहले उस पांव को रख, और उस पांव को रखने के बाद जो पांव खराब है उस पांव को रखना, और साथ साथ में क्रचेस को भी लेके आ जाना। और उतरते वक्त उल्टा, मतलब डाउन स्टेयर जब किया जाएगा तो जस्ट इसका क्या कर दोगे, ऑपोजिट। मतलब जब आप सीढ़ी उतरोगे तो पहले किसको लेके आओगे, अनअफेक्टेड को लेके आओगे क्या? इसका जस्ट उल्टा, देखो पहले किसको लेके आते हैं, नॉन इंजर्ड को। U for up stair, U for non injured. और नॉन इंजर्ड के बाद में किसको लेके आते हैं अपन, इंजर्ड और क्रचेस। यहां पे ऑपोजिट करेंगे, ऑपोजिट करेंगे तो पहले किसको लेके आएंगे, injured plus crutch, first step ये रहेगा, ठीक है। सेकंड स्टेप क्या रहेगा, नॉन इंजर्ड, ये रहेगा, ठीक है ना। और सीढ़ी चढ़ रहे थे, चढ़ते वक्त पहला स्टेप क्या किया था अपन ने, चढ़ते वक्त पहला step U for up stair, U for uninjured या अनअफेक्टेड, तो पहले किसको लेके आए थे, नॉन इंजर्ड को, बाद में किसको लाए थे, इंजर्ड को, इंजर्ड के साथ में क्या लेके आए थे, क्रच। तो कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत सिंपल आंसर है। एक बार फिर से यहां पे लिख रहा हूं, वापस सुन लीजिए, you for up stair और you for unaffected. तो अनअफेक्टेड को पहले ले आओ, अनअफेक्टेड के बाद में सेकंड किसको लाओगे, अफेक्टेड को, साथ साथ में क्या ले आओगे, क्रच। और सीढ़ी उतरोगे जब डाउन स्टेयर उतरोगे तो बिल्कुल उल्टा करोगे, पहले क्या लाओगे, क्रच लाओ और अफेक्टेड पांव ले आओ, फिर सेकंड पॉइंट में किसको ले आओ, अनअफेक्टेड को ले आओ। ये लो, ये फंडा, ये फॉर्मूला लिख लीजिए इसको, ठीक है। अब यहां क्या किया इसने, यहां लिखा है डाउन स्टेयर, उतर रहा है, जब डाउन स्टेयर करेगा तो किसको लेके आया, क्रचेस। ये रहा डाउन स्टेयर किया तो क्रचेस को लेके आया, क्रचेस के साथ में किसको ले आया, अफेक्टेड। अफेक्टेड मतलब moving the injured leg down on to step, ये इसका उत्तर होगा, ये इसका उत्तर है बी। बहुत आसान है, वापस बोल रहा हूं, एक ही लाइन के अंदर इसका आंसर है कि U for up stair, U for unaffected, ठीक है। इसका जस्ट उल्टा, डाउन स्टेयर करते वक्त पहले किसको लेके आया, अफेक्टेड प्लस क्रच, कुछ भी आगे पीछे कर लीजिए, और बाद में किसको लेके आया, नॉन इंजर्ड को। बस ये फॉर्मूला है इसका, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। U for up stair, U for unaffected, और उतरते वक्त बिल्कुल उल्टा कर लीजिए, पहले इंजर्ड और क्रच को साथ में लेके आइए और उसके बाद जो अनअफेक्टेड है पांव उसको लेके आइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Patient needs to go up the stair while using the crutches. अब की क्वेश्चन उल्टा दे दिया, अप स्टेयर का दे दिया, अभी अभी डाउन स्टेयर का बताया था, तो अप स्टेयर तो आपको तुरंत सॉल्व कर देना चाहिए। अप दी स्टेयर, सीढ़ी कहां चढ़ना चाहता है ये? ऊपर। मैंने आपको बोला था you for up stair, तो you for पहले किसको लाओगे? अफेक्टेड, अनअफेक्टेड को। अनअफेक्टेड के बाद में पीछे किसको लाओगे? क्रच प्लस अफेक्टेड। ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले को सेट कर लो, यही तो पूछा है। What finding by the nurse demonstrate that the patient understand how to ambulate, मतलब पेशेंट समझ गया। बताओ कौन सा पॉइंट सही है? बहुत आसान क्वेश्चन है, इससे आसान क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा दोस्तों। मैं साइड में हो जाता हूं, आराम से देखिए इसको एक बार। ये सारे क्वेश्चन कंसेप्चुअल है और बहुत आसान क्वेश्चन है और एग्जाम में आते हैं, लोग इसको छोड़ते हैं, पता नहीं क्यों, बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। ध्यान से देखिए, आएगा उत्तर। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन कितना आसान है। देखिए इतना बड़ा आपको सोचना ही नहीं, बहुत सिंपल है, ठीक है। यहां लिखा है अपने को up stair, up stair, U for up stair और you for unaffected. तो पहले पांव कौन सा रखना चाहिए? अनअफेक्टेड। अनअफेक्टेड के लिए नॉन इंजर्ड भी शब्द काम में ले सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसमें देखो ऐसा कोई है क्या जिसमें पहले वो अनअफेक्टेड रख रहा है, वही उत्तर होगा बस। देखो पेशेंट मूव्स दी क्रचेस, इसने बोला पहले किसको लिया आया? क्रचेस को। पहले क्रचेस नहीं लाते, सेकंड पॉइंट में लाते हैं। The patient moves the non injured, यहां लग रहा है कि उत्तर है non injured leg forward on to. Second point में किसको लाएगा? इंजर्ड लेग, और साथ साथ में क्या लिया? क्रच। तो ये लग रहा है कि ठीक है, लेकिन एकदम जल्दी से आंसर नहीं देना, सी और डी भी देखना चाहिए अपने को, ठीक है। तो सी क्या है? Patient moves the injured leg, जबकि हमारा फॉर्मूला बोलता है कि U for up stair, U for unaffected. तो यहां क्या लाया? हटाओ इसको। Last patient moves the crutches, पहले क्या लिया आया? क्रचेस। पहले कभी क्रच लाते ही नहीं है, अप स्टेयर करते हैं अपन तो कभी पहले क्रच आ ही नहीं सकता, पहले U for up stair, U for unaffected ही आएगा। तो ये भी उत्तर हो गया गलत। तो हमारा उत्तर जो मिल रहा है वो उत्तर क्या है? बी। आप सभी लोगों ने इसका सही उत्तर लगाया है, बधाई हो आप लोगों को, आपका उत्तर एकदम सही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन बताते हैं आपको। ये देखो यहाँ पे कुछ फोटो भी बनाई है मैंने, तो ये क्वेश्चन देखिएगा और बताइएगा इसका आंसर फिफ्थ का। Patient attempt to sit down in the bed side chair, बहुत अच्छा। क्रच की मदद से बैठते कैसे हैं, ये भी इतना इजी है कि मैं आपको क्या बताऊं, आप ध्यान से देखिए, पहले आप सॉल्व कीजिए फिर मैं बताऊंगा इसका।
प्रीति जी आपकी वजह से सही हुआ सर, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। फिफ्थ क्वेश्चन का उत्तर बताइएगा प्रीति जी, बाकी सभी बच्चे भी लिखो यार, कमेंट में कुछ लिखा करो यार। क्या ये थोड़ा ऊपर करूं मैं, नीचे दिखाई नहीं दे रहा, हल्का सा ऐसे कर देता हूं, अब दिखाई दे रहा होगा आपको, देखिए। ठीक है, देखते हैं। एक पॉइंट पेशेंट गलत बता रहा है, बाकी तीन पॉइंट पेशेंट सही बता रहा है, जो गलत बता रहा है वो बताओ, ठीक है ना। सर मोटिवेशनल सुनाओ, ठीक है। मोटिवेशनल किरण जी आपके लिए स्पेशल, बाकी सभी लोगों के लिए स्पेशल है कि तू रख हौसला, वो मंजर भी आएगा और प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। यूं थक के न बैठ ए राह के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी, तुझे नॉर्सेट भी मिलेगा, तुझे सारे नर्सिंग के एग्जाम में क्लियरिटी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। Selection by choice not by chance, यही मोटो रहता है concept rna की पूरी टीम का कि आप चाहें जिसके अंदर जाएं, जिस वैकेंसी के अंदर आपको सिलेक्शन चाहिए वहां आपको सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों चलिए, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, पहले मैं आपको डायग्राम में क्लियर कर देता हूं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अभी मैं आपको चेयर पे बैठ के बताता, लेकिन क्योंकि ये लाइव क्लास है तो इसमें इतना सिस्टम नहीं बना सकता मैं कि बैठ के बताऊं, बाकी, अ, रूटीन क्लास के अंदर मैं बताता हूं बैठ के, फिर भी कोशिश करता हूं आपको बताने की। सुनिएगा ध्यान से कि जब चेयर पर बैठना होता है तब क्या करना होता है, ठीक है। पहले चेयर के पास में आ जाते हैं चलकर, जो भी आपको पॉइंट दिया है, two point, three point, four point, swing to, swing through, जिससे भी आप चल रहे हैं उसको चलते चलते आप कुर्सी के उप-, पास में आ जाते हैं, आगे पास में आ जाते हैं। देख लीजिए पास में आ गया ये पेशेंट। अब इसको इस कुर्सी पे बैठना है, ठीक है। तो कुर्सी पे बैठेगा कैसे? देखो इसने क्या किया कि जो पांव इसका सही है ना, इसका क्रच उठा के इंजर्ड पांव के साइड दे दिया, मतलब जो इसका इंजर्ड पांव था उस साइड में इसने रख दिया क्रच। देखना तो क्रच कहां है। पहला पहला पॉइंट बोलता है कि दोनों क्रचेज एक ही तरफ कर लो। किस तरफ कर लो?
इंजर्ड लेग की तरफ बोथ क्रच लगा लो, क्योंकि उसको सपोर्ट चाहिए, ठीक है। सेकंड पॉइंट, जो पांव सही है उस वाले पांव के हाथ से इस कुर्सी के हैंडल को पकड़ लो। ये देखो पकड़ लिया, पकड़ लिया, ताकि उसको ग्रिपिंग हो जाए, पकड़ लिया। मतलब सेकंड पॉइंट में अनअफेक्टेड साइड के हैंड से चेयर को, चेयर के हैंडल को क्या कर लिया, ग्रिप कर लिया। देखो कर लिया सेकंड पॉइंट, कोई डरना ही नहीं है। थर्ड पॉइंट में क्या किया देखना, जो पांव सही है उसको फ्लेक्स किया है, लेकिन जो अफेक्टेड है उसको कभी फ्लेक्स नहीं कर सकते, उसको कैसा रखना पड़ता है, एक्सटेंडेड। तो थर्ड पॉइंट के अंदर जो पांव सही है, सही है मतलब अनअफेक्टेड है, उसको तो कर देते हैं फ्लेक्स, और जो अफेक्टेड है उसको कर देते हैं एक्सटेंड, और कुर्सी के अंदर बैठ जाते हैं, ठीक है। उठते वक्त बिल्कुल उल्टा, उठते वक्त क्या करोगे, पहले इस फ्लेक्स पांव को एक्सटेंड कर लो तो खड़े हो जाओगे, इस हैंड के ग्रिप को छोड़ दो वापस यहां आ जाओगे, और छोड़ के जो आपके दोनों के दोनों क्रचेस उधर पड़े हैं अफेक्टेड साइड में, एक क्रच को वापस ले आओ, और लाने के बाद में जो भी चाल आपको दी है उस चाल से चल। ये इस तरीके से जस्ट इसका इस पॉइंट का उल्टा कर दोगे तो कुर्सी से उठना हो जाएगा। तो how to sit on the chair, पहला पॉइंट क्या है कि कुर्सी के बिल्कुल बगल में आ जाइए, आप पास में आ जाइए। आने के बाद में जो आपका अफेक्टेड साइड है उस अफेक्टेड साइड पर ही दोनों की दोनों क्रचेस को दे दीजिए। जो नॉन अफेक्टेड साइड है उससे आप कुर्सी के हैंडल को ग्रिप कर लीजिए, नॉन अफेक्टेड साइड के पांव को फ्लेक्स कर लीजिए। जैसे फ्लेक्स करोगे आप नीचे जाओगे, लेकिन जो अफेक्टेड साइड है उस पांव को क्या कर देना है, एक्सटेंड कर देना है, ये कर दिया। नॉन अफेक्टेड साइड के पांव को फ्लेक्स करना है, अफेक्टेड साइड के पांव को एक्सटेंड ही रखना है, और इस तरीके से कुर्सी के ऊपर जम जाएंगे और बैठने के बाद बोलेंगे भाई चाय वाय जो भी है वो पियेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से रहता है। चाय पीने के बाद जब वापस उठेंगे तो इस प्रोसेस को बिल्कुल वापस क्या कर देना है, उल्टा कर देना है, ठीक है। अब आप क्वेश्चन देखिए, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन ने बोला है कि एक पॉइंट पेशेंट गलत कर रहा है कुर्सी पे बैठते वक्त, उस पॉइंट में हमें पेशेंट को क्या करना है, रीएजुकेट। देखते हैं, इसलिए पहला पॉइंट है patient places both crutches on the non injured side. देखो तो दोनों क्रचेस हमने कहां रखे थे, याद करो दोनों क्रचेस कहां रखे थे, इंजर्ड साइड के अंदर रखे थे, ताकि उस साइड को क्या मिले, सपोर्ट। अभी चित्र दिखाया था, लेकिन यहां पे कहां रख रहा है, नॉन इंजर्ड साइड के अंदर। तो ये वाला पॉइंट जो है भाई साहब आप गलत कर रहे हो, ठीक है ना। तो ये पॉइंट तो पेशेंट कर रहा है गलत, इसके लिए अपने को इसको री एजुकेट करना पड़ेगा। दूसरा क्वेश्चन देखना, अभी मैं टिक नहीं लगा रहा हूं आंसर, एक साथ लगाऊंगा। मुझे ये पता है कि ये पॉइंट पेशेंट गलत कर रहा है, इसके लिए मुझे पेशेंट को क्या करना पड़ेगा, री एडुकेट।
री एजुकेट करना पड़ेगा। बी देखिए, patient backs up to the chair seat until he feel it with the non injured leg and stops. ठीक है, वो पीछे जो बिना पीछे के सहारा लिए हुई जगह पे अपन बैठ ही नहीं सकते क्रचेस की मदद से। तो हमने चित्र भी देखा था, तो देखा था पीछे जो जगह है उसके ऊपर क्या रखना चाहिए, पेशेंट को देखना चाहिए कि वो स्टेबल तो है वो बैठते वक्त, ताकि वो उसमें कंफर्टेबली बैठ जाए। तो बैक को चेक कर लेना, ये बात तो ठीक है, तो इसके लिए अपने को री एजुकेट करने की जरूरत नहीं है। तीसरा है patient keeps the injured leg extended. देखो कौन से लेग को एक्सटेंड रखा है, injured leg extended out in front of the chair while sitting. जब बैठता है तो इंजर्ड लेग को सीधा रखना चाहिए, बिल्कुल सही सीधा रखना चाहिए। ये तो हम बोल ही रहे हैं कि उसको फ्लेक्स नहीं करना, क्योंकि फ्लेक्स किसको करते हैं, नॉन अफेक्टेड साइड को फ्लेक्स करते हैं, अफेक्टेड साइड कैसा रहता है, स्ट्रेट रहता है। ठीक है, अगला, one side and reaches for the hand grip on the crutches and places weight on them while sitting. बिल्कुल सही है, एक साइड पे खड़ा होकर और वो पहुँच के और हैंड ग्रिप को पकड़ेगा, पकड़ने के बाद में क्रचेस को पे वेट डालता हुआ कुर्सी के ऊपर बैठ जाएगा। ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। तो इसमें से जो गलत पॉइंट है जिसके बारे में हमें पेशेंट को री एजुकेशन करना पड़ेगा वो कौन सा है, ए। बाकी बी, सी और डी सारे उत्तर क्या है, सेम है। ठीक है ना, तो ये वाली बात अपने को दिमाग के अंदर रखनी है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का उत्तर होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, सीखने लायक क्वेश्चन है ये, चित्र के माध्यम से भी आपको सिखाया, अभी भी नहीं समझोगे तो मैं क्या कर सकता हूं। तो इसको ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आपको आंसर मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, तीन चार बार देखोगे आराम से मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, When a patient uses a cane, good question, cane का इस्तेमाल कर रहा है, केन मतलब क्या होता है, जो स्टिक होती है उसी को केन बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से उसका एक हैंड पीस होता है और इस तरीके से एक अपराइट होता है और एक फर रूल होता है, इसी को बोलते हैं cane. To ambulate the patient why hold the cane on the, cane को कहां रखना चाहिए, गजब क्वेश्चन है, इसका उत्तर बताइए आप। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जैसे सिट डाउन करते हैं प्रीति जी, उसका बिल्कुल ऑपोजिट करते हैं तो स्टैंड अप हो जाता है। आप, अ, ये क्वेश्चन होने दीजिए, दो क्वेश्चन और उसके बाद मैं एक बार जल्दी जल्दी सारे पॉइंट्स बताऊंगा, उसमें मैं आपको पक्का क्लियर कर दूंगा नाम बोल के आपका, ठीक है, ताकि क्लास में एंड तक जुड़े भी तो रहो। ठीक है, कुछ बच्चों का उत्तर आ रहा है, ठीक है। सुरेश जी बोल रहे हैं स्ट्रांग साइड में, श्वेता जी बोल रही हैं बी, अनिल बोल रहे हैं ए। मैं आज आपका एक गजब क्वेश्चन का कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश करता हूं, सुनिएगा बहुत ध्यान से। स्ट्रिंग में बी, आशीष जी बोल रहे हैं B, travel by heart B, strong side में, सुरेश बोल रहे हैं स्ट्रॉन्ग साइड में, अनिल जी बोल रहे हैं वीक साइड के अंदर। मतलब जो स्टिक का इस्तेमाल करेंगे तो वो कौन से साइड में करना चाहिए। मान लो पेशेंट का राइट पांव खराब है या इंजर्ड है तो स्टिक हाथ में दे दी, डॉक्टर ने बोला भाई इस स्टिक की सहायता से चलना, तो स्टिक को कहां रखेंगे, स्ट्रॉन्ग साइड वाले हाथ में रखेंगे या, अ, इंजर्ड साइड वाले हाथ में रखेंगे, ये पूछा है क्वेश्चन।
वही है जो आप सोच रहे हो रोहित जी, बिल्कुल। <laughs> गुड, ठीक है। देखो नॉर्सेट का पेपर क्लियर करना बहुत आसान बात है, आपको फालतू का सिलेबस नहीं पढ़ना होता, बहुत रिकमेंडेड है आप लोगों से कि उतना ही पढ़ो जितना अपने को जरूरत है। अपने को बिल्कुल भी ओवर स्टडी नहीं करनी है, जितना मार्गदर्शन आपको दिया जा रहा है वो मोर देन सफिशिएंट है, उसको लेके चलो, आपको बिल्कुल क्वेश्चन सॉल्व होएगा। श्वेता जी ट्रैक्शन की, बिल्कुल श्वेता जी मेरे को ध्यान है, मैंने नोट कर रखा है, ट्रैक्शन की क्लास जरूर आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। सारी क्लासेस आप लेते रहिए, एक एक करके सारे टॉपिक्स के नाम आ जाएंगे। आपको जो भी टॉपिक्स पढ़ने प्लीज नीचे आप कमेंट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कीजिएगा, वहां से हम देख के और आपको जो भी टॉपिक्स पढ़ना रहता है उसको एक एक करके बना देंगे, ठीक है। चलो ठीक है, आप क्वेश्चन देखिए। मान लेते हैं ये एक भाई साहब है और हमारे भाई साहब का नाम अधिकतर राजू रहता है, ठीक है। और ये राजू जी जो है इनका एक पांव इंजर्ड है, ये वाला राइट वाला मान लेते हैं, और लेफ्ट वाला जो पांव है वो एकदम सही है ऐसे। अब ये डंडी इनको हमको देनी है, बोला ये है भैया केन है, ये क्या है, ये केन। केन क्यों बोला, क्योंकि ऐसे अंदर से खोखली रहती केन है, ठीक है। और ये इसको देनी है चलने के लिए। अब कहां पर देंगे, ये इसका राइट वाला लेग इंजर्ड है, ठीक है। लेफ्ट वाला लेग कैसा है, एकदम ठीक है, लेफ्ट वाले लेग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम करेक्ट लेग है। ये वाला इंजर्ड लेग है, अपने को ये कहाँ देनी चाहिए, तो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात आराम से। अगर ये पांव इसका स्ट्रांग है और इस पांव को ये उठाता है, इस स्ट्रांग पांव को चलने के लिए ये उठाता है, चिड़िया उड़, स्ट्रांग पांव उड़, जैसे ये स्ट्रांग पांव उठाएगा तो सारा वेट कहां चला जाएगा, इस इंजर्ड लेग के ऊपर। तो इस इंजर्ड लेग पहले से ही इंजर्ड है, इसके ऊपर और वेट गिरेगा, तो वेट बियरिंग तो मना करिए इसको कि ज्यादा वेट बियरिंग नहीं करनी, पार्शियल वेट बियरिंग करनी है। इसलिए स्ट्रॉन्ग साइड में अगर मैं एक डंडी हाथ में दे दूं तो इस पांव को जब भी ये उठाएगा तो इस पांव का भी वजन इसके ऊपर डाला जा सकता है और इस इंजर्ड लेग के ऊपर ज्यादा वजन पड़ने से रोका जा सकता है। इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का उत्तर रहेगा कि हम इसको कहां पे लगाएंगे, स्ट्रॉन्ग पांव वाले जगह पे हाथ में दे देंगे। बोलेंगे भले ही आपका ये पांव स्ट्रांग है, लेकिन जब चलने के लिए आप स्ट्रांग पांव को उठाओगे तो सारा की सारा वजन किसके ऊपर आ जाएगा देवता जी, सारा वजन आ जाएगा इंजर्ड लेग पे, जो कि आप पार्शियल वेट बियरिंग ही इस पे कर सकते हो। इसलिए आप साथ में क्या ले लीजिए, स्टिक, ताकि जब आप नॉन इंजर्ड पांव को उठाओ या स्ट्रांग पांव को उठाओ तो उसकी स्ट्रांगनेस ट्रांसफर कर सको किसके ऊपर, केन के ऊपर। ये इसका उत्तर है, ठीक है ना दोस्तों, ठीक है ना। तो इसका उत्तर क्या रहेगा, कहां रखना रहता है दोस्तों, स्ट्रॉन्ग साइड में रखना है। तो सिक्स्थ का उत्तर रहेगा स्ट्रॉन्ग साइड में रखना होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो क्वेश्चन और है, ध्यान से देखिए आराम से, बेहतरीन क्वेश्चन है। While the patient ambulate in the hallway with the walker, the nurse will make it priority to. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सेवन क्वेश्चन का उत्तर लगाने की खुद कोशिश कीजिए, खुद कोशिश कीजिएगा।
गुड। एक हिंट दे देता हूं कि पहले वाला जो क्वेश्चन किया था उसके ऑपोजिट आंसर है इसका। Satyendra ji B, Jyoti ji B, Manisha B, Preeti D, Ashish C, Manu D, Manu ji D, Suresh D, Dheeraj Rajput ji बोल रहे हैं डी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। कई लोग उत्तर लगा रहे हैं, बहुत बढ़िया उत्तर लगा रहे हैं आप लोग, ठीक है। और सही बता रहा हूं आपको मैं, स्टडी से मोहब्बत कीजिए, प्यार कीजिए, आपको मजा आ जाएगा। राजू का एग्जाम्पल मत दो मेरा दोस्त। अरे भैया पूरी दुनिया किसी ना किसी की दोस्त है, तू दिल लगाना पढ़ाई में यार, तेरे को क्या करना है दोस्त से यार, किसी का भी नाम लेंगे उससे क्या मतलब है अपने को, तेरा ले ले नाम भाई, तेरे दोस्त का नाम नहीं लेना तो भाई। हाँ, मोहब्बत कर पढ़ाई से, राजू से मोहब्बत मत कर, नहीं तो वो समलैंगिकता वाला पता ही है तेरे को। चल, while the patient ambulates in the hallway with the walker, the nurse will make it priority to. बहुत बढ़िया। देखो एक रूल बता देता हूं मैं आपको कि जब भी किसी भी असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल किया जाए, तीन असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस होते हैं। एक तो हम बात कर ही रहे हैं, आज हमारा टॉपिक है, टॉपिक का नाम है क्रच। एक मैंने आपको अभी इससे पहले जस्ट बता दिया, क्या बताया, केन। केन को ही क्या बोलते हैं, स्टिक। और एक होता है वॉकर। वॉकर है, जॉनी वॉकर नहीं है। आप किसी भी असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल कर लीजिए, असिस्टिव एम्बुलेटरी डिवाइस का इस्तेमाल कर लीजिए, एक ही बात है, असिस्टिव एम्बुलेटरी डिवाइस एक ही नाम है, कोई चिंता की बात नहीं, चाहे असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस बोले चाहे असिस्टिव एम्बुलेटरी डिवाइस बोले, दोनों एक ही बात है। गंगाधरी शक्तिमान, शक्तिमानी गंगाधर। कितने तरीके के होते हैं? तीन, क्रच, केन और तीसरा कौन सा है, वॉकर। ठीक है, अब सुनिएगा, जब पेशेंट किसी भी असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल कर रहा होता है तो हमेशा नर्स को उसके अफेक्टेड साइड में खड़ा होना होता है। ये रूल है, इस रूल को लिख लीजिए आप, पहली बात तो ये रही, ठीक है। जब भी किसी भी असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल कर रहा होता है, चाहे वो क्रच हो, चाहे केन हो, चाहे वॉकर हो, और क्वेश्चन आ जाए कि नर्स उसके साथ साथ में चल रहा है या चल रही है तो किस साइड में खड़ी होगी या खड़ा होगा, तो उत्तर होगा जो भी उसका अफेक्टेड साइड है उस लिम्ब के पास पास में, ना आगे ना पीछे, ना राइट में ना लेफ्ट में, जो भी अफेक्टेड साइड है बस उसी के पास साथ में पेशेंट की चलना है। मान लो मैं नर्स हूं और इधर कोई एक पेशेंट है, उसका राइट लेग इंजर्ड है, तो मैं उसके राइट लेग के साथ साथ में चलता रहूंगा जब वो किसका इस्तेमाल कर रहा हूं, असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का। एक राज की बात बता रहा हूं, भूलना मत, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए खतरनाक। सुनिएगा ध्यान से मेरी बात। एक और क्वेश्चन ध्यान से सुनिए कि जब पेशेंट असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल नहीं कर रहा, मान लो किसी का हिप रिप्लेसमेंट कर दिया डॉक्टर ने, राइट साइड का हिप रिप्लेसमेंट किया एग्जाम्पल के लिए, और कुछ दिनों के बाद डॉक्टर ने बोला कि अब इस पेशेंट को खड़ा करके चलाइए, नर्स को बोला, तो नर्स बिना असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस के अगर पेशेंट को चलाती है तो without assistive device, without assistive ambulatory device जब पेशेंट चलेगा तो नर्स हमेशा उसके अनअफेक्टेड साइड में खड़ी रहेगी। ये बात समझ लीजिए, ये जन्म घूटी है, समझ लीजिएगा इस बात को। वापस सुन लीजिए, जब असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो नर्स हमेशा अफेक्टेड साइड के बगल में खड़ी रहेगी, चलेगी। और जब असिस्टिव वॉकिंग डिवाइस का इस्तेमाल नहीं कर रहे होते, सिंपल चल रहे होते हैं, तो आप किस तरफ खड़े रहोगे? अनअफेक्टेड साइड में या स्ट्रॉन्ग साइड में खड़े रहोगे, क्योंकि स्ट्रॉन्ग साइड को जैसे ही पेशेंट ने हवा में किया तो अफेक्टेड साइड उस वजन को झेल नहीं पाएगा अगर, तो नर्स साइड में उसका क्या कर लेगी, सपोर्ट कर लेगी। ये इसका आंसर रहता है। ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको लिख लीजिए, छाप लीजिए, जहां छापना है। मॉस्बी के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं इससे बड़े बड़े, ये छोटी सी बात से इसको ध्यान से लिख लीजिए इसको, ठीक है। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। तो यहाँ उत्तर क्या रहेगा, क्योंकि यहाँ पे, अ, वॉकर का इस्तेमाल कर रहा है पेशेंट, तो जब वॉकर का इस्तेमाल कर रहा है तो कहां खड़ा रहना है आपको? Stand on the patient's weak side, stand on the patient strong side नहीं, क्योंकि किसका इस्तेमाल कर रहा है। अगर वॉकर नहीं लिखता तो ये उत्तर हो जाता। स्टैंड बिहाइंड, बिहाइंड खड़े नहीं होते, स्टैंड इन फ्रंट, फ्रंट खड़े नहीं होते, stand on the patient's weak side, उसकी वीक साइड के पास में खड़े हो जाएंगे, तो इसका उत्तर डी रहेगा। ओके, तो दिस इज द उत्तर। ये कंसेप्ट है भैया गजब का। अगला देखिए लास्ट क्वेश्चन, आज का आखिरी question. Measuring for the crutches when the hand grip is properly placed, the angle of the elbow flexion will be कितना डिग्री होगा बताइए। अभी अभी आपको बताया भी था मैंने स्टार्टिंग में, ऑप्शन के साइड में हो जाता हूं मैं। आठवें क्वेश्चन का उत्तर बताइएगा। 20 डिग्री का कोण होना चाहिए, 30 डिग्री का, 40 डिग्री का, 50 डिग्री का। Dheeraj B, Ashok ji B, Manu ji B. मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन तो आपने ऐसे चुटकियों में सॉल्व कर लिया लगता है ना। 20 30 40 50 क्या है ये, कुछ भी नहीं है सर ये तो, है ना। 30 डिग्री। ओके, अभी अभी बताया था आपको कि देखिए यहां पर जो बेंट होता है, और जो बेंट होगा तो कितना डिग्री का कोण बनना चाहिए, कोण बनना चाहिए 30 डिग्री का, ठीक है। तो 30 डिग्री का कोण, इसका उत्तर क्या रहेगा, बी रहेगा।
ये इसका आंसर। गुड। अब मैं आपको क्रचेस के बारे में कुछ कुछ बातें ऑलरेडी कुछ बता रखी है, कुछ बता देता हूं। देखिए भाई साहब, ये आपको मजा आ जाएगा क्रचेस के बारे में सुनकर, ठीक है। अब देखिए ये जो क्रच दिखाई दे रहा है आपको, जो डिजाइन बनाया गया है, क्रच को देखिए आप, ये जो क्रच है इस क्रच के अंदर पांच पार्ट है। देखो एक पार्ट तो दिखाई दे रहा है फर रूल, एक दिखाई दे रहा है सिंगल अपराइट दिखाई दे रहा है क्या, एक दिखाई दे रहा होगा, देखो ये क्या है, हैंड पीस दिखाई दे रहा है क्या, हैंड पीस, ठीक है। एक देखिए यहां पे ये फोर आर्म रेस्ट दिख रहा है क्या, रेस्ट, और एक देखिए यहां पे ऐसे कफ दिखाई दे रहा है, C U double F, cuff, ठीक है। ये पांच पार्ट होते हैं इस क्रच के अंदर। ये क्रच को बोलते हैं गटर क्रच। ऐसे लोग जो सेरेब्रल पाल्सी के होते हैं, एटेक्सिया के केसेस होते हैं, उनके अंदर हम गटर गटर क्रच का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। या रूमेटॉइड अर्थराइटिस ऐसे केस जो हाथ की ग्रिप जिनकी खराब है, उन लोगों के अंदर भी इस क्रचेस का इस्तेमाल, गाउट के पेशेंट के अंदर इस क्रचेस का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। ठीक है, चलो, तो ये गटर क्रच है, मैं आप कमेंट नहीं पढ़ सकता, अजीब अजीब से लिख रहे हो आप। खैर चलो, तो ये जो है गटर क्रच है, ठीक है। इसके बारे में हम एक क्लास लेंगे अलग से। ये देखिए, इसको बोलते हैं कैनेडियन क्रच। कैनेडियन क्रच का दूसरा नाम होता है लोफ स्ट्रैंड क्रच, क्योंकि लोफ स्ट्रैंड नाम के वैज्ञानिक ने इसको खोजा, क्योंकि एल्बो में लगता है इसीलिए इसको बोलते हैं एल्बो क्रच, ठीक है ना। तो इसी को क्या बोलेंगे, एल्बो क्रच, इसी को बोलेंगे लोफ स्ट्रैंड क्रच, और इसी को बोलेंगे कैनेडियन। कैनेडियन पॉपुलेशन में बहुत फेमस है नॉर्थ अमेरिका के अंदर, तो कैनेडियन क्रच भी इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर भी पांच पार्ट रहते हैं। पांच पार्ट क्या क्या है, देखिए एक यहां दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं कफ, ठीक है। ये जो दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं, ये है एल्बो का पीस, ये एल्बो का रेस्ट, ये है हाथ का हैंड पीस, ये सिंगल अपराइट, और ध्यान रखिए नीचे हमेशा ये जो दिखाई देगा रबर का, इसको बोलते हैं फर रूल, फर रूल, ठीक है। ये कैनेडियन क्रच। तो ये दो क्रचेस पे हम लोग नेक्स्ट किसी क्लास के अंदर बात करेंगे। ऐसी दिखाई देती दोनों क्रच मैंने आपको बता दी। अब आ जाइए इधर, अपना मेन क्रच जो है वो ये रहा भाई साहब, ठीक है। और ये जो क्रच है इसको बोलते हैं अपन एक्सिलरी क्रच। और एक्सिलरी क्रच के अंदर मैंने आपको बोला था कि पांच पॉइंट का ध्यान रखना होता है। पहला पॉइंट क्या होता है, हमेशा ध्यान रखिए कि करेक्ट मेजरमेंट होना चाहिए। मेजरमेंट होना चाहिए, इसका मतलब तीन उंगली का क्या लगना चाहिए, गैप, तीन फिंगर विड्थ का गैप लगना चाहिए। मैंने बता दिया आपको, पहले ही पहले स्लाइड में बता दिया था। दूसरा देखिएगा, मैंने आपको बताया एल्बो को क्या करना होता है, फ्लेक्स रहना चाहिए और ये समतल कोण कितना बना देना चाहिए, 30 डिग्री का कोण बनाना चाहिए। तीसरा पॉइंट मैंने आपको बोला कि क्या झूमना चाहिए क्या क्रच के ऊपर? नहीं, तो झूमना क्या रहता है, मना, मतलब आपको वेट नहीं डालना है क्रच के ऊपर, एक्सिला के ऊपर, ठीक है। चौथा, अगर डालोगे तो क्या होगा, बताया मैंने आपको, नर्व इंजरी हो जाएगी। कौन कौन सी नर्व? राजस्थान यूनिवर्सिटी, आर यू। चौथा कि क्या मैं क्रच को यूज लेते वक्त इधर उधर देख सकता हूँ? नहीं, हमेशा कहां देखना होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड देखना होता है, ठीक है, बिल्कुल सामने की तरफ देखना है, ठीक है। और अगर किसी भी तरीके की झंझनाहट होती है या किसी भी तरीके का टिंगलिंग सेंसेशन होता है तो क्रच के यूज को क्या कर देना है, स्टॉप कर देना है, ठीक है दोस्तों। ये पॉइंट, पॉइंट्स इंपॉर्टेंट रहते हैं एक्सिलरी क्रच के अंदर। मैंने बताया इसको याद करने का एक तरीका है कि तीन उंगली का गैप लगा के एल्बो को 30 डिग्री घुमा के, तीन उंगली का गैप लगा के एल्बो को 30 डिग्री घुमा के crutch walk crutch walk crutch walk crutch walk, ऐसा पेशेंट को बोलना है। क्या बोलना है? तीन उंगली का गैप लगा के 30 डिग्री पे एल्बो घुमा के crutch walk crutch walk crutch walk. ये इसको याद रखने का एक गाना बना दिया, ठीक है, इसे याद रहता है, ठीक है। ये देखिए पेशेंट बोलेगा जरा सा झूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना। पेशेंट को बोलेंगे झूमना है क्या? पेशेंट को नहीं झूमना। पेशेंट बोलेगा जरा सा झूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, जरा सा घूम लूं मैं। घूम लूं मतलब पेशेंट बोले इधर उधर देख के चलाऊं क्या? तो बोले नहीं, इधर उधर देख के नहीं चलना है, क्योंकि कैसा देखना है आपको, स्ट्रेट फॉरवर्ड। हाँ तुझे चूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, तुझे चूम लूं मैं मतलब चूमेगा तो टिंगलिंग सेंसेशन होगा, टिंगलिंग मतलब झंझनाहट होने लगेगी, करंट उत्पन्न होने लगेगा। तो बोल दो भाई नहीं भाई ऐसा काम नहीं करना है, ठीक है। तो ये इसको याद करने का तरीका है, एग्जाम में याद रखिएगा कि तीन उंगली का गैप लगा के एल्बो को 30 डिग्री घुमा के crutch walk crutch walk. Patient बोलेगा जरा सा झूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, जरा सा घूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, आ तुझे चूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना। तो ये याद रखने का तरीका है दोस्तों। तो this is the format for the axillary crutch, ठीक है ना। एक फोटो यहां पर बनाइए, देखिएगा ध्यान से ये क्या है, ये इंपॉर्टेंट फोटो है, इसको ध्यान से देखिए आप। यहां पे बताया गया है कि क्रच को स्टार्टिंग में कहां रखना है, एक्सिलरी क्रच को कहां रखना चाहिए। तो थोड़ा सा इधर ध्यान से देखिएगा, यह है आपके पांव का मिड पॉइंट यहां पे, ठीक है। इस मिड पॉइंट से डायगनली रखना रहता है करीब करीब 10 इंच। नॉर्सेट के एग्जाम्स आप दोगे तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने के लिए, बाकी तो ज्यादा जरूरत नहीं है। तो 10 इंच मतलब करीब करीब हो गया 25 सेंटीमीटर। तो यहां पे इसको रखना होता है, इतनी दूरी पे इसको रखना होता है, ठीक है ना। ऐसे यहां पर भी इसको जब यहां क्रच को रखोगे तो लगभग लगभग इस मिड फुट के पॉइंट से कितना दूर रखोगे बता दिया मैंने आपको, करीब करीब 10 इंच दूर रखेंगे, ठीक है। 10 इंच दूर रखेंगे मतलब कितना सेंटीमीटर रखेंगे, 25 सेंटीमीटर रखेंगे, ठीक है। तो दिस इज दी बात है, ओके।
तो ठीक है दोस्तों, ये इस तरीके से क्रच को लेके चलते हैं। मैंने सारे पॉइंट्स आपको बता दिए, बैठते कैसे हैं मैंने आपको बताया और उठते कैसे हैं ये मैंने आपको बताया। और प्रीति जी ने पूछा था एक बार वापस उठते वक्त बताइएगा कैसे है, ये बता देता हूं मैं आपको, वापस सुनेगा। जब हम क्रच का इस्तेमाल करके बैठना चाहते हैं कुर्सी के ऊपर, तो पहले आप कुर्सी के पास में आ जाइए, बिल्कुल आ जाइए। आने के बाद में जो भी आपका इंजर्ड साइड रहता है उस इंजर्ड साइड में दोनों क्रचेस को रख दीजिए। देखो एक नंबर क्रच, दो नंबर क्रच, दोनों आपने इंजर्ड साइड के अंदर रख दिया, ठीक है, ताकि आपका नॉन इंजर्ड साइड जो है वो फ्री रहे। अब इसका हाथ भी फ्री हो गया, इस हाथ से इसको ग्रिप कर लीजिए, ये देखो ग्रिप कर लिया। ग्रिप करने के बाद में जो पांव आपका सही है उसको फ्लेक्शन कर दीजिए। देखो ये फ्लेक्स कर दिया। फ्लेक्स जैसे ही करोगे तो इंजर्ड पांव रह जाएगा एक्सटेंडेड, ये एक्सटेंड रह गया और कुर्सी के ऊपर पीछे जम जाइए आप। उठते वक्त बिल्कुल उल्टा, प्रीति जी ध्यान से सुनिएगा, जब उठेंगे जब क्या करेंगे, जब उठेंगे तो ये जो फ्लेक्स किया था आपने, इस फ्लेक्स को वापस क्या कर दोगे, एक्सटेंड। एक्सटेंड करते ही आप खड़े हो जाओगे, खड़े हो गए, खड़े हो गए तो इस हैंड को छोड़ दीजिए, इस हैंड को छोड़ते ही आप वापस किसको पकड़ लीजिए, क्रच को पकड़ लीजिए और वापस फिर क्या कर दीजिए, अपने तरीके से चलने लग जाइए। ये बिल्कुल उल्टा, जस्ट बिल्कुल ऑपोजिट होता है इसका, जैसे बैठते हैं उसका बिल्कुल ऑपोजिट उठना होता है, ठीक है। ओके, क्लियर है सभी बच्चों को? चढ़ते वक्त और उतरते वक्त मैं ये चित्र है एक बार फिर से देख लीजिए इधर। चढ़ते वक्त मैंने आपको बताया U for up stair, U for unaffected. पहले अनअफेक्टेड को लाएंगे, अनअफेक्टेड के बाद में किसको लाएंगे, क्रच और अफेक्टेड पांव को। इससे ठीक उल्टा ऑपोजिट उतरते वक्त होगा। जैसे ही आप डाउन स्टेयर करोगे, डाउन स्टेयर, तो बिल्कुल उल्टा कर लीजिए। पहले किसको लेके आइए आप, क्रच को लेके आइए, क्रच के साथ में किसको लेके आइए, अफेक्टेड पांव को लेके आ जाइए, और फॉलोड बाय पीछे किसको लेके आओगे, नॉन अफेक्टेड पांव। बिल्कुल उल्टा कर लीजिए। इस तरह से सीढ़ी चढ़ते हैं और सीढ़ी उतरते हैं, ठीक है ना। यहां गेट्स हैं, देखिए मैंने आपको बताया पांच गेट्स कुल हमारे सिलेबस में, अपने को पांच गेट्स के बारे में पढ़ना है। अब पांच गेट पढ़ते वक्त एक पॉइंट अपने दिमाग में बिल्कुल क्लियर कर लीजिए। क्या क्लियर करना है कि वेट बियरिंग क्या होती है, वेट बियरिंग क्या होती है, ध्यान से सुनिएगा। वेट बियरिंग तीन प्रकार की, एक होती है no weight bearing. No weight bearing का मतलब है कि आप अपने दोनों ही पांव पे बिल्कुल भी वजन नहीं डाल सकते, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, नॉन वेट बियरिंग, ठीक है ना, पहला पॉइंट। दूसरा partial weight bearing, partial weight bearing. Partial weight bearing मतलब अगर आप चाहो तो अपने इंजर्ड पांव पे वजन डाल सकते हो, लेकिन कैसा वजन डालना है, पार्शियल। पार्शियल मतलब 20 से 70% आपके बॉडी का वेट आप किस पे डाल सकते हो, इंजर्ड पांव पे डाल सकते हो, इसको बोलते हैं पार्शियल वेट बियरिंग। और लास्ट तीसरा होता है full weight bearing, full weight bearing.
फुल वेट बियरिंग मतलब जो भी आपका इंजर्ड पांव है उसके ऊपर आप 100% अपना बॉडी का क्या डाल सकते हो, वेट। ठीक है, अब अगर हमने हाथ में किसी को बैसाखी दी है तो हम किस केस के अंदर देंगे, या तो पार्शियल वेट बियरिंग के केस में या फिर नो वेट बियरिंग। जहां पर फुल वेट बियरिंग हो वहां पे बैसाखी देने से मतलब ही क्या है, जब दोनों पांव पे वजन झेल सकता है। ठीक है, तो इसलिए क्रच का इस्तेमाल हम या तो पार्शियल वेट बियरिंग में करते हैं या फिर नो वेट बियरिंग के अंदर करते हैं। ठीक है, ये बात आपको दिमाग में रखनी है। अब हमने बोला कि पांच गेट हमारे सिलेबस में है। पहली गेट कौन सी है? 2 पॉइंट। दूसरी कौन सी है? 3 पॉइंट। तीसरी कौन सी है? 2 पॉइंट, 3 पॉइंट, 4 पॉइंट। फिर क्या है? स्विंग टू, और लास्ट है स्विंग थ्रू। ठीक है, अब देखिए टू पॉइंट, टू पॉइंट हम पार्शियल वेट बियरिंग में देंगे, 3 पॉइंट भी हम नो वेट बियरिंग में देंगे। ये इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को लिख लेना। 3 पॉइंट का मतलब है आप जो भी आपका इंजर्ड पांव है उसको आपको ऊपर ही रखना है, नीचे टच नहीं कर सकते, तभी तो 3 पॉइंट बनेगा, नहीं तो 4 ही बन जाता। ठीक है, और 4 पॉइंट भी किसमें देंगे? पार्शियल वेट बियरिंग में देंगे। 4 पॉइंट गेट is slowest, सबसे स्लो, सबसे स्लो गेस्ट गेट है, और सबसे तेज कौन सा होता है? Swing through. स्विंग टू और स्विंग थ्रू भी हम किसमें देते हैं? पार्शियल वेट बियरिंग में, पार्शियल वेट बियरिंग में हम स्विंग टू या स्विंग थ्रू गेट देंगे। तो कहा नो वेट बियरिंग के अंदर कौन सी गेट है? एक ही है, 3 पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। निम्न में से कौन से पॉइंट गेट हम नो वेट बियरिंग में देते हैं, तो उत्तर होता है 3 पॉइंट। अब एक एक गेट को मैं आपको बता रहा हूं, जल्दी से देखिए, इसको 2 मिनट के अंदर एक्सप्लेन कर देता हूं मैं आपको, बहुत आसान है, इसका क्वेश्चन गलत मत कीजिएगा। सबसे पहली चीज मैं आपको पहले बता रहा हूं 2 पॉइंट गेट, ये जो चित्र है ये 2 पॉइंट गेट का है। टू पॉइंट, टू पॉइंट गेट का मतलब है कि आप दोनों के दोनों पांव आपके ऐसी स्थिति में हैं कि इंजर्ड हैं, लेकिन आप उसमें पार्शियल वेट बेयरिंग कर सकते हो और आपकी इंजरी ज्यादा खतरनाक नहीं है। बहुत ध्यान से सुनिए मैं क्या कह रहा हूं। देखिए 2 पॉइंट और 4 पॉइंट गेट में एक डिफरेंस होता है। यहां पर भी बोथ लेग इन्वॉल्व होते हैं और यहां पर भी बोथ लेग इन्वॉल्व होते हैं। यहां पर भी बोथ लेग की इंजरी होती है और यहां पर भी बोथ लेग की इंजरी होती है, ठीक है। लेकिन आप इसमें पार्शियल वेट बियरिंग दे सकते हो, यहां पर भी पार्शियल वेट बियरिंग दे सकते हैं। तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? दोनों में सिर्फ इतना सा डिफरेंस हुआ कि 2 पॉइंट गेट जो होता है ये लेस सीवियर केस में दिया जाता है और 4 पॉइंट गेट मोर सीवियर केस में दिया जाता है।
ठीक है, ये डिफरेंस है, बाकी दोनों सेम है। चाहे 2.2 दो, चाहे 4.2, दोनों दो किस कंडीशन में देते हैं, जब दोनों की दोनों लेग क्या रहे, इंजर्ड है, राइट लेग भी इंजर्ड है, लेफ्ट भी इंजर्ड है, ठीक है, दोनों की दोनों लेग क्या है, इंजर्ड है। यहां पर भी पार्शियल वेट बियरिंग दी जा सकती है, यहां पर भी पार्शियल वेट बियरिंग दी जा सकती है। पार्शियल वेट बियरिंग का अर्थ मैं आपको समझा चुका हूं कि 20 से 70% आप बॉडी का वेट डाल सकते हो, इसको बोलते हैं पार्शियल वेट बियरिंग, ठीक है। तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या हुआ, किसको कौन सा दें, तो देखिए आपको कैसी बीमारी है। आपकी बीमारी अगर लेस सीवियर है तो आप 2 पॉइंट गेट दे सकते हो। और सबसे स्लोएस्ट गेट कौन सा होता है, जिसमें बहुत ज्यादा धीरे धीरे पेशेंट चलता है, क्योंकि एक क्रच आगे रखेगा फिर एक पांव रखेगा, फिर एक क्रच रखेगा, फिर एक पांव रखेगा, तो बहुत स्लो गेट होता है। तो मोर सीवियर केस के अंदर कौन सा गेट दिया जाता है, 4 पॉइंट गेट दिया जाता है। इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब सुनिएगा मेरी बात, ये 2 पॉइंट गेट के अंदर करते क्या है, 2 पॉइंट गेट के अंदर क्योंकि दोनों के दोनों पांव आपके इन्वॉल्व है, तो कोई रूल नहीं है कि आप राइट वाला क्रच आगे रखो या लेफ्ट वाला आगे रखो, आपके जचे जो रख सकते हो, ठीक है। ये डिपेंड करेगा कि आप राइट हैंडेड हो या लेफ्ट हैंडेड हो, ठीक है। तो मान लेते हैं कि कोई राइट हैंडेड पेशेंट है, तो वो पहले अपना right crutch plus left leg को आगे बढ़ा देगा, पहला पॉइंट। राइट क्रच ये रहा और लेफ्ट लेग वो रहा, दोनों को आगे बढ़ा देगा, इसको बोलेंगे एक पॉइंट, ठीक है। फिर कौन सा क्रच लेके आएगा, लेफ्ट क्रच और राइट लेग को सेकंड पॉइंट में लेके आएगा, उसको बोलेंगे सेकंड पॉइंट, ठीक है। तो 1 पॉइंट और 2 पॉइंट, कितने पॉइंट टकराए, दो। जैसे कि कोई 1 2 1 2, वापस देखिए 1 2, जो क्रच आगे ले जा रहे हो उसको ऑपोजिट पांव लेके जाना है आपको, ठीक है। तो 1 एंड 2 ये बात ध्यान रखना है। चाहे राइट की जगह आप लेफ्ट पहले लिखोगे तो लेफ्ट पहले लिखोगे तो यहाँ राइट लेग आना चाहिए, और यहाँ राइट लिखोगे तो यहाँ लेफ्ट लेग आना चाहिए। ये दोनों हमेशा कैसे रहने चाहिए, ऑपोजिट रहने चाहिए। ये कौन सा क्रच कहलाएगा, ये कहलाएगा 2 पॉइंट का गेट, ठीक है। तो ये हो गया 2 पॉइंट गेट। 2 पॉइंट और 4 पॉइंट में डिफरेंस मैं बता चुका हूं, ठीक है। 3 पॉइंट गेट का इस्तेमाल कब करते हैं, जब आप एक पांव पे बिल्कुल भी वेट बियरिंग नहीं करोगे, इसका मतलब वन लेग पर नो वेट बियरिंग हो। इसमें करते क्या है, इसमें पहला पॉइंट ट्राइपॉड पोजीशन से शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। मतलब पेशेंट खड़ा होगा ट्राइपॉड, ट्राइपॉड मतलब एक क्रच ये रहा, दूसरा ये रहा, एक पांव ये रहा, लेकिन तीसरा ये जो पांव ये कहां रहेगा, ऊपर की तरफ रहेगा। तो नीचे जमीन पे कितने पॉइंट टकरा रहे हैं, 3, इसलिए इसको बोला कैसी पोजीशन से स्टार्ट करेगा, ट्राइपॉड, ठीक है। ट्राइपॉड पोजीशन से स्टार्ट करने के बाद पहले दोनों क्रचेज और इंजर्ड लेग को आगे बढ़ाएगा, Both crutch plus injured leg को हवा में। इंजर्ड लेग कैसा रहेगा उसका? ज़मीन पे तो टकरा नहीं सकता, मैंने बोला ज़मीन पे टकराओगे नहीं तो आगे की तरफ़ फॉरवर्ड लीन हो जाएगा, झूल जाएगा, ठीक है? और उसके बाद में दोनों क्रच पे वज़न डालते हुए जो उसका अनअफेक्टेड लेग है इसको उठा के आगे ले आएगा। तो थर्ड पॉइंट में क्या करेगा ये? अनअफेक्टेड लेग को आगे बढ़ा देगा। ये है थ्री पॉइंट गेट, ठीक है? तो this is the rule for three point gait. इसके अंदर पहले ट्राईपॉड कंडीशन से स्टार्ट करना होता है। ट्राईपॉड पोजीशन के बाद में दोनों क्रचेस को आगे रखते हैं और अफेक्टेड लेग को फॉरवर्ड लेके आते हैं, लेकिन इसको जमीन पे टच नहीं करते, और उसके बाद जो नॉन अफेक्टेड लेग है उसको आगे लेके आ जाते हैं। ये इसका रूल होता है, ठीक है? थ्री पॉइंट गेट हो गया। फोर पॉइंट गेट मैंने आपको बताया। फोर पॉइंट गेट का सिर्फ इतना सा अर्थ है कि टू पॉइंट और फोर पॉइंट के अंदर सिर्फ इतना अर्थ है कि सीवियरिटी अगर दोनों पांव में ज्यादा है तो फोर पॉइंट गेट दो, क्योंकि फोर पॉइंट गेट हमेशा पार्शियल वेट बियरिंग में दिया जाएगा और इस, इस गेट के अंदर स्लोएस्ट गेट रहेगा। और इसमें क्या करेंगे, पहले राइट क्रच को आगे लेके आएंगे, राइट क्रच, राइट क्रच के बाद में ऑपोजिट लेग को लेके आएंगे, मतलब लेफ्ट लेग को, फिर उल्टा लेफ्ट क्रच को लेके आएंगे और उसके बाद में राइट लेग को लेके आएंगे। ये रूल रहेगा, ठीक है। अब मैं फिर कह रहा हूं, यहां जरूरी नहीं है कि स्टार्टिंग आप राइट से करो, आप लेफ्ट से करोगे तो यहां लेफ्ट आ जाएगा या राइट आ जाएगा, राइट आ जाएगा या लेफ्ट आ जाएगा, ये आप समझ लीजिएगा। एक क्रच को आगे लेके गए, उसका ऑपोजिट लेग लेके आए, फिर उसी लेग वाले क्रच को आगे किया तो ऑपोजिट लेग लेके आए। फोर पॉइंट जमीन पे अलग अलग टकराएंगे, इसीलिए इसका नाम होता है कैसा, फोर पॉइंट। सबसे ज्यादा स्टेबल गेट यही रहता है, इसमें गिरने की संभावना बिल्कुल कम है, बिल्कुल धीरे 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 स्लोएस्ट गेट है ये, ठीक है ना। तो ये हमारे पास हो गया कैसा gait, four point gait. Last मैंने आपको बताया स्विंग टू और स्विंग थ्रू का अर्थ। तो स्विंग टू और स्विंग थ्रू का अर्थ क्या होता है दोस्तों? स्विंग टू और स्विंग थ्रू का अर्थ बताया। स्विंग टू का मतलब होता है कि चलते वक्त आप अपने क्रच को आगे रखें और फिर कूद के क्रच के बिल्कुल बगल में आ गए, तो क्रच के बिल्कुल बगल में आ जाते हैं तो इसको बोलते हैं स्विंग टू, और जब इसको पास कर लेते हैं तो इसको बोलते हैं स्विंग थ्रू। तो आज की क्लास आपको समझ में आई होगी दोस्तों, आशा करता हूं। फिर आप लोगों से जल्दी मुलाकात होगी इसके सेकंड पार्ट के अंदर, जिसमें बाकी दो क्रचेस की भी इंफॉर्मेशन दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।